हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। मैं आपका साथी और गाइड DR VIJAY SIR। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है भारत के प्रमुख संगठन, उनके HEAD-OFFICES और उनकी स्थापना कब हुई, क्या उनके काम हैं, इन सारी चीजों को आज पढ़ेंगे। जितने भी इंडिया के फेमस ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनसे रिलेटेड ये पूरा चैप्टर आपका रहेगा। किसी भी कंपटीशन एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो घर बैठकर आप तैयारी कर सकते हैं। इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके आप ये पूरे के पूरे study material अपने घर पर आप मंगवा सकते हैं और अपनी तैयारी को घर बैठे हमारे साथ जुड़कर सुनिश्चित कर सकते हैं। सबसे पहला आज का ORGANISATION है, उसे बोलते हैं आप लोग नीति आयोग, या फिर आप इसको नीति कमीशन भी कह सकते हैं। नीति आयोग में जो नीति है वो अपने आप में एक पूरी की पूरी फुल फॉर्म के रूप में इसको यूज किया जाता है, जिसको आप लोग नीति की फुल फॉर्म अगर मानेंगे तो national institute of transforming India, ये पूरे का पूरा नीति का फुल फॉर्म है। बहुत सारे एग्जाम्स में नीति की फुल फॉर्म भी पूछी जा चुकी है। दोस्तों, योजना आयोग यानी प्लानिंग कमीशन जो बनाया गया था 2015 के अंदर, प्लानिंग कमीशन यानी योजना आयोग की जगह नीति आयोग या नीति कमीशन ने ले ली है और अब नीति कमीशन देश के लिए सारी योजनाओं की रूपरेखा तैयार करता है। इसकी शुरुआत की अगर बात करें, स्थापना की बात करें तो 1 जनवरी 2015 रहेगा, क्योंकि इसी दिन योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया। हेड ऑफिस की बात करेंगे तो इसका हेड ऑफिस दोस्तों नई दिल्ली के अंदर है। अगर इसके चेयरमैन की बात करेंगे तो भारत का प्रधानमंत्री, इंडिया का जो पीएम होता है वो नीति आयोग का चेयरमैन होता है, जैसे वो पहले योजना आयोग का चेयरमैन होता था। उसके बाद बात करेंगे SEBI की, एक ऐसा संगठन जो फाइनेंशियल संगठन के रूप में देश के अंदर बहुत बड़ा काम करता है। SEBI की अगर बात करें तो दोस्तों फुल फॉर्म पूछी जाती है, फुल फॉर्म रहेगी securities and exchange board of India, securities and exchange board of India, ये SEBI की फुल फॉर्म है। स्थापना की बात होगी दोस्तों, 12 अप्रैल 1992 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी और हेड ऑफिस इसका मुंबई के अंदर है। फाइनेंस से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड ज्यादातर संगठनों के हेड ऑफिस मुंबई के अंदर ही हैं, चाहे NSC हो, चाहे BSC हो, चाहे आरबीआई हो, चाहे, अ, आपका SEBI हो, जितने भी दूसरे बड़े-बड़े बैंक हैं आमतौर पर मुंबई, क्योंकि मुंबई को हम भारत की कमर्शियल कैपिटल बोलते हैं, मुंबई को भारत की, अ, व्यापारिक भी कह सकते हैं और इसको अगर सही वर्ड यूज करेंगे तो आप वाणिज्यिक बोलेंगे।
वाणिज्यिक, मुंबई भारत की वाणिज्यिक राजधानी है, जिसको आप लोग कमर्शियल बोलते हो, क्योंकि पॉलिटिकल कैपिटल तो दिल्ली है लेकिन कमर्शियल के रूप में मुंबई है, तो इसका मतलब बहुत बड़े संगठन यहाँ ऑलरेडी हैं। उसके बाद बात आती है इरडा की, जिसको आप लोग IRDAI कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में इसको इरडा भी कह देते हैं। और दोस्तों इसकी फुल फॉर्म की बात होगी तो insurance regulatory and development authority of India. I से बनेगा इंश्योरेंस, आर से बनेगा रेगुलेटरी, डी से बनेगा डेवलपमेंट, ए से बनेगा अथॉरिटी और आई से बनेगा इंडिया। दोस्तों इरडा आप लोगों को देखा, आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग अपने समाज में जब आपका इंश्योरेंस करने आते हैं, आपकी पॉलिसी करने आते हैं, तो जब पॉलिसी के बारे में बताते हैं आपको तो वो बार-बार बताते हैं आपको, कागज पे लिखते हैं जब समझाते हैं कि हमारी कंपनी जो है वो इरडा से मान्यता प्राप्त है, IRDAI से हमारी अप्रूव्ड है, RDI के थ्रू हम लोग काम कर, यानी इस टाइप की बातें आपको सुनने को मिलेंगी, क्योंकि समाज में बहुत सारी फेक कंपनियां आई और उनका पता भी नहीं चला, पैसा लेकर के निकल गई। तो इसलिए ऐसी संस्थाओं का हवाला इंश्योरेंस पॉलिसी के समय भी किया जाता है, दिया जाता है। तो इरडा दोस्तों फुल फॉर्म आपने देख लिया, ये इरडा का लोगो होता है। उसके बाद बात करें स्थापना की, तो 1999 ईस्वी के अंदर इसकी स्थापना की गई और इसका हेड ऑफिस दोस्तों हैदराबाद के अंदर। ये याद रखना, यहाँ पर आपको मुंबई भी ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आपका आंसर जो है वो यहाँ पर हैदराबाद आना चाहिए। नेक्स्ट है आपका TRAI. TRAI दो दोस्तों इंडिया के अंदर जितना भी टेली टेलीकम्युनिकेशन या टेलीकॉम सिस्टम है वो सारा TRAI के थ्रू काम करता है। TRAI जिसको आप लोग अगर फुल फॉर्म की बात करेंगे तो telecom regulatory authority of India. बहुत बार आप इन शब्दों को सुनते हो। जब जियो देश में लॉन्च किया गया तो आप लोगों ने सुना कि वोडाफोन, आइडिया, दूसरी एयरटेल कंपनियां TRAI के पास चली गई। जब जियो ने अपने फ्री डाटा देना शुरू किया या डाटा के दाम गिराए तो भी TRAI के सामने बाकी कंपनियां गई। यानी इंडिया के अंदर telecom regulatory authority of India Bharat के अंदर टेलीकॉम सेक्टर को संभालने वाली सबसे बड़ी संस्था है। मोबाइल कंपनी और टेलीकॉम सेक्टर के लिए क्या नियम होंगे, क्या रूल होंगी, क्या गाइडलाइंस होंगी, किस तरीके से उनको काम करना है, किन चीजों से उनको बचना है, क्या हिदायतें होंगी, ये सारी चीजें आमतौर पर TRAI करता है। और इसके अंदर अगर आप ESTABLISHMENT की बात करेंगे स्थापना की, तो 20 फरवरी 1997 इसकी ESTABLISHMENT डेट रहेगी। और हेड ऑफिस की अगर बात होगी तो दोस्तों नई दिल्ली के अंदर होगा, न्यू दिल्ली, तो ये आपका ये रहेगा।
NABARD का। उसके बाद बात।
NABARD, NABARD का नाम दोस्तों आप लोगों ने सबने सुना है। NABARD की अगर बात करेंगे तो भारत के अंदर अगर एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए कोई संस्था लोन देने का या आर्थिक रूप से मदद करने का काम करती है तो सबसे पहले नाम आता है NABARD का, जिसको फुल फॉर्म के रूप में आप लोग एन से नेशनल, बी से बैंक, ए से एग्रीकल्चर, फिर ए आपका एंड में रहेगा, आर से रहेगा रूरल और डी से आएगा development. National bank for agriculture and rural development यानी कृषि और ग्रामीण विकास के लिए जो बैंक है वो आपका NABARD है, एक नेशनल बैंक के रूप में काम करता है। देश के अंदर बहुत सारे बैंक हैं और हर बैंक लोन देने का काम करता है, तो ज्यादा बैंकों पर प्रेशर ज्यादा होता है। और दूसरी बात, एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट देश के अंदर एक बहुत बड़ा सेक्टर है और इतने बड़े सेक्टर को जब दूसरे बैंकों से लोन और मदद मिलती थी तो वो चूक जाते थे और उस तरीके से सीरियसनेस नहीं आ पाती थी। तो इसलिए एग्रीकल्चर को डेवलप करने के लिए और रूरल एरिया का विकास करने के लिए एक अलग बैंक बनाने का फैसला किया गया और उसका नाम रखा गया NABARD. NABARD सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर और ग्रामीण विकास के लिए काम करता है। स्थापना हुई थी 12 जुलाई 1982 के अंदर और हेड ऑफिस दोस्तों इसका मुंबई के अंदर है।
उसके बाद बात तो ये आप
बात आती है दोस्तों SIDBI की। SIDBI भी किसी प्रकार का एक संगठन है जिसको जैसे NABARD को एग्रीकल्चर और रूरल सेक्टर के लिए बनाया गया, वैसे ही SIDBI को जो है वो स्मॉल इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट के लिए बनाया गया, क्योंकि बड़े-बड़े उद्योगों को, बड़ी-बड़ी कंपनियों को, बड़ी-बड़ी फर्म्स को तो लोन कोई भी बैंक दे देता है, लेकिन छोटी इंडस्ट्री की तरफ ध्यान आकर्षित करने के लिए SIDBI की स्थापना की गई, जिसे आप small industrial development bank of India कहते हैं। इसका काम है जितने भी लघु उद्योग हैं, जिनको आप लोग स्मॉल इंडस्ट्रीज बोलते हो, उनको डेवलपमेंट के लिए उनकी मदद करना, ये SIDBI का काम है। स्थापना हुई थी 2 अप्रैल 1990 ईस्वी को और हेड ऑफिस दोस्तों इसका लखनऊ के अंदर है। ये बिल्कुल अलग क्वेश्चन है, बिल्कुल सेपरेट है, क्योंकि अगर SIDBI की, SIDBI का हेड ऑफिस कहाँ है, अगर ये क्वेश्चन आता है ना, तो ऑप्शन ए में आपको मिलेगा मुंबई, ऑप्शन ए में आपको मुंबई मिलेगा, ऑप्शन बी में आपको मिल सकता है नई दिल्ली, ऑप्शन सी में मिल सकता है आपको बेंगलुरु मिल सकता है और डी में आपको मिल जाएगा लखनऊ। आप सोचेंगे या तो ए मुंबई हो सकता है या नई दिल्ली हो सकता है, बेंगलोर भी हो सकता है, पर लखनऊ तो नहीं हो सकता। ज्यादातर बच्चों का जिनको नहीं पता है उनका ये आइडिया होगा, लेकिन दोस्तों यही गड़बड़ होती है। एक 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 क्वेश्चन आपको ध्यान से देखना पड़ेगा। SIDBI का जो हेड ऑफिस है वो दोस्तों लखनऊ के अंदर है। नेक्स्ट है आपका NSC. NSC, NSC की फुल फॉर्म रहेगी national stock exchange of India. National stock exchange of India की स्थापना 1992 के अंदर हुई थी। हेड ऑफिस इसका मुंबई के अंदर है और जो भारत के अंदर शेयर मार्केट को होल्ड करने का कुछ हद तक काम करती है, BSC के साथ मिलकर के, और पैरेलल चलती है।
इसके बाद बात आती है BSC की। BSC भारत की सबसे पुरानी स्टॉक एक्सचेंज फर्म कंपनी है, जिसको बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कहते हैं। काफी सारे लोग दलाल स्ट्रीट के नाम से भी वर्ड यूज करते हैं। Bombay stock exchange of India की स्थापना 1875 में हुई थी, 1875 के अंदर। हेड ऑफिस इसका भी मुंबई के अंदर है और भारत की सबसे बड़ी स्टॉक एक्सचेंज है, सबसे पुरानी स्टॉक एक्सचेंज है। फिर बात आती है NHB की, जिसको आप लोग NATIONAL HOUSING BANK बोलते हो। NATIONAL HOUSING BANK यानी कि राष्ट्रीय आवास बैंक, एक ऐसा बैंक जो घर बनाने के लिए, हाउस मकान बनाने के लिए लोन देता है और उसके लिए बढ़ावा देने का काम करता है। स्थापना हुई थी 1988 में, यानी 9 जुलाई 1988 को स्थापना हुई। हेड ऑफिस दोस्तों इसका नई दिल्ली के अंदर है। फिर बात आती है EXIM BANK की। EXIM BANK जिसको आप लोग नाम से आपको अंदाजा लग जाता है, लेकिन वैसे भी ध्यान से देखेंगे तो एग्जिम, एग्जिम ई एक्स, इससे बनेगा एक्सपोर्ट, आई से बनेगा important, import, import, export import bank of India, export import bank of India यानी आयात निर्यात भारतीय बैंक, यानी भारतीय निर्यात आयात bank, export import bank of India. स्थापना हुई थी 1 जनवरी 1982 के अंदर। हेड ऑफिस इसका मुंबई। नेक्स्ट है आपका LIC। कौन नहीं जानता भारत के अंदर इंश्योरेंस सेक्टर की सबसे बड़ी कंपनी, सरकारी अधिकारक क्षेत्र की और प्राइवेट लिमिटेड के रूप में कुछ हद तक काम करने का जिम्मा आगे हो सकता है मिल जाए, लेकिन फिलहाल तक भी कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के रूप में काम करने वाले। Life insurance corporation of India, Bharat के अंदर इंश्योरेंस की शुरुआत इन्हीं से की गई। चाहे मनुष्यों के हेल्थ के हैं, लाइफ बीमा है, सारे काम करने की जिम्मेदारी इनके ऊपर रही थी और अभी भी है। कितनी सारी कंपनियां आई और चली गई, लेकिन LIC आई और हमेशा के लिए भारत के अंदर जम गई। सरकार ने सपोर्ट किया, जनता ने विश्वास दिखाया और LIC का नाम आज भी अगर कोई इंश्योरेंस के लिए बात करता है तो सबसे पहले नंबर पर विश्वसनीयता में LIC आता है। स्थापना 1 सितंबर 1956 ईस्वी के अंदर की गई थी और हेड ऑफिस दोस्तों इसका भी मुंबई में है। नेक्स्ट आता है आपका ISRO. दोस्तों पूरी दुनिया के अंदर स्पेस सेक्टर में अगर दुनिया के बड़ी-बड़ी स्पेस एजेंसीज, नासा जैसी एजेंसियों को कोई टक्कर दे सकता है या अपनी ओर आकर्षित कर सकता है तो वो भारत की शान है ISRO. दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च ORGANISATION जिसको डॉक्टर विक्रम साराभाई के सानिध्य में एक स्थापना की गई थी। और उसके बाद आज तक अगर आप देखोगे, चाहे आपका विक्रम, डॉक्टर विक्रम साराभाई हैं, चाहे सतीश धवन हो, चाहे अब्दुल कलाम जी हों, अब्दुल कलाम जी हों, चाहे दूसरे जितने भी साइंटिस्ट हों, आज तक अगर आप देख लेंगे तो बहुत सारे लोगों ने ऐसे ऐसे वर्ल्ड में हमारे अंतरिक्ष में काम किए हैं जो दुनिया जिनकी फैन हमेशा रही है और भारत का गर्व ये संस्थाएं रही हैं और खासकर ISRO इनमें सबसे टॉप पर है। स्थापना की बात करेंगे 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसकी स्थापना की गई थी 1969 में और हेड ऑफिस दोस्तों इसका बेंगलुरु के अंदर है। उसके बाद बात आती है BARC, B A R C, यानी कि Bhabha atomic research centre, Bhabha atomic research centre जिसे भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र आप कहते हैं। दोस्तों डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के नाम से नाम है। 3 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को इसकी स्थापना की गई। हेड ऑफिस इसका मुंबई के अंदर है। यही वो संस्था है जिसको क्रेडिट जाता है भारत को परमाणु शक्ति, परमाणु हथियार और परमाणु ताकत देने का। बड़े से बड़ा देश भारत के सामने उस तरीके से नजर नहीं उठा पाता जिस तरीके से परमाणु बनने से पहले हालत होते थे। आज सबको पता है कि भारत के पास परमाणु हथियार हैं तो कोई भी देश सीधे तौर पर भारत से पंगा नहीं लेना चाहता है। उसके बाद बात आती है DRDO की। DRDO नाम दोस्तों काफी फेमस है। इसको आप लोग फुल फॉर्म की बात करेंगे तो defence research and development organisation, सुरक्षा के लिए, रक्षा के लिए, भारत की सेनाओं के लिए, डिफेंस सेक्टर के लिए जितने भी रिसर्च और डेवलपमेंट करने होते हैं वो DRDO करता है। चाहे वो DRDO ISRO के साथ मिलकर काम करे, चाहे DRDO दूसरी संस्थाओं के साथ का मिलकर काम करे, जब जब देश की सुरक्षा की बात आती है DRDO सामने खड़ा मिलता है। भारत सरकार ने हाल ही में भारत की सेनाओं के द्वारा जो भी सर्जिकल स्ट्राइक की गई उनमें ISRO के साथ मिलकर के DRDO ने बहुत बड़ा काम किया। चाहे वो ऐसे ऐसे जिसको आप लोग मान सकते हो टेक्निक्स बनाना, या फिर आपने देखा होगा कि जो आसमान से निगरानी करने के लिए जितने भी इंस्ट्रूमेंट बनाने हों वो सारे के सारे काम DRDO बखूबी निभाता है। और अब भी DRDO ISRO के साथ मिलकर देश की सीमाओं की रक्षा के लिए हमेशा नए नए रिसर्च और डेवलपमेंट करता रहता है। स्थापना हुई थी 1958, 1958 के अंदर और हेड ऑफिस दोस्तों इसका नई दिल्ली में है। फिर आता है UIDAI। UIDAI दोस्तों भारत के अंदर जब एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर की बात आई तो आधार को स्वरूप दिया गया, आधार को कागज के ऊपर उतारने का प्लान बना। फुल फॉर्म है Unique identification authority of India. U से बनेगा यूनिक, आईडी से बनेगा आइडेंटिफिकेशन, ए से बनेगा अथॉरिटी और आई से बनेगा इंडिया। UIDAI की स्थापना 28 जनवरी 2009 को हुई थी। हेड ऑफिस नई दिल्ली में है। UIDAI को अब 11 साल हो चुके हैं। आधार हमारा जो एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है उसके थ्रू आधार एक पहचान पत्र भी बन चुका है, आधार एक आईडी भी बन चुका है, आधार बैंकिंग सेक्टर में भी काम करता है, आधार टैक्सेशन के लिए भी पैन के साथ, पैन कार्ड के साथ मिलकर काम करता है। यानी हर जगह आधार की आजकल पूरी ज्यादा पहचान है देश के अंदर। उसके बाद बात करेंगे BCCI. BCCI BCCI दोस्तों कौन नहीं जानता दुनिया के अंदर, board of control for cricket in India, board of control for cricket in India. बहुत सारे बच्चे मिलेंगे आपको भाई, जिन बच्चों ने इनको ध्यान से नहीं पढ़ा ना, बहुत सारे बच्चे मिल जाएंगे जो इसके अंदर फुल फॉर्म में फंस सकते हैं, क्योंकि ज्यादातर बच्चे भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बोलते हैं या फिर board of cricket control board, इस तरीके से फुल फॉर्म बनाते हैं, लेकिन ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। Board of control for cricket in India, Bharat में क्रिकेट को कंट्रोल करने वाला बोर्ड BCCI का फुल फॉर्म है। दिसंबर 1928 के अंदर इसकी स्थापना की गई। हेड ऑफिस इसका भी मुंबई के अंदर है। पूरी दुनिया के अंदर भारतीय क्रिकेट की पहचान और BCCI की शान पूरी दुनिया जानती है। फिर बात आती है FICCI की। दोस्तों दुनिया के अंदर देखा होगा आपने, वैसे ही भारत के अंदर भी हर फील्ड में बहुत सारे संगठन हैं, बहुत सारे ORGANISATION है। वैसा ही भारत के अंदर व्यापारियों का, बिजनेसमैन का, अमीरों का कह सकते हैं आप, व्यापारी सही वर्ड रहेगा, सबसे बड़ा संगठन जो है वो FICCI है, जिसको आप फुल फॉर्म में federation of Indian chambers of commerce and industry, full form F से फेडरेशन, आई से इंडियन, सी से चैम्बर्स, फिर सी से कॉमर्स, आई से industry. Federation of Indian chambers of commerce industry, Mukesh Ambani से लेकर रतन टाटा, बिरला से लेकर के जितने भी बड़े-बड़े अडानी जैसे लोग हैं वो सारे FICCI के मेंबर होते हैं। और FICCI एक प्रकार से एक प्रेशर ग्रुप होता है, एक प्रेशर ग्रुप होता है। दो टाइप के ग्रुप होते हैं, एक होता है इंटरेस्ट ग्रुप, एक होता है प्रेशर ग्रुप। इंटरेस्ट ग्रुप और प्रेशर ग्रुप। प्रेशर ग्रुप को बोलते हैं दबाव समूह और इंटरेस्ट ग्रुप को बोलते हैं हित समूह। दोनों ग्रुप अपना अपना काम करते हैं। दबाव समूह जो है वो पैसे के दम पर काम करता है। सरकार के अंदर, इलेक्शन के अंदर राजनीतिक पार्टी को चंदा देना, चुनाव के बाद जब अपने पसंद की सरकार बन जाए तो उनसे अपने हिसाब से उनसे नियम, कानून और रूल बनवाना, ये आमतौर पर FICCI का काम होता है। जितने भी बिजनेसमैन देश के अंदर होते हैं, जो इसके मेंबर्स होते हैं, उनके लिए अच्छे नियम, अच्छे कानून बनवाना FICCI का काम है। इसके लिए वो अपने मेंबर्स से पैसा इकट्ठा करता है और जहां जहां उसको जरूरत पड़ती है वो उसको इन्वेस्ट करता है। एक प्रकार से दबाव समूह ऑटोमेटिकली है। उसके बाद बात करते हैं स्थापना की। 1927 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी और हेड ऑफिस दोस्तों इसका नई दिल्ली के अंदर है। फिर बात आती है IFFCO की। दोस्तों IFFCO आप लोगों ने सुना होगा बहुत ज्यादा। IFFCO Indian farmers fertiliser cooperative है। इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव है। गांव के अंदर, रूरल एरियाज के अंदर, शहरों के अंदर भी आप लोगों को IFFCO लिखा हुआ, IFFCO के ऑफिस, IFFCO का कार्य आप लोगों को दिखेंगे। तो भारत के अंदर किसानों के लिए जो फर्टिलाइजर की जरूरत पड़ती है उसके सेक्टर के अंदर ये काम करता है। 3 नवंबर 1967 को इसकी स्थापना की गई थी और हेड ऑफिस दोस्तों IFFCO का नई दिल्ली में है। उसके बाद बात आती है एसोचैम की। एसोचैम जिसको आप लोग एसोचैम के रूप में लिखते हो, ASSOCHAM was established by promoter chambers representing all region of India. दोस्तों इसका, इसको जो बनाया गया था वो इसको 1921 में बनाया गया था ऑल चैम्बर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, पूरे भारत में उनको प्रमोट करने के लिए। हेड ऑफिस इसका भी दोस्तों नई दिल्ली के अंदर है। तो इस तरीके की तमाम क्लासेज होती हैं। और इससे पहले आपको ध्यान होगा कि आ, मैं हिस्ट्री, हिस्ट्री की बात अगर करें तो पूरा हिस्ट्री, चाहे वो आपका मॉडर्न हो, चाहे वो आपका मिडवल हो, चाहे वो आपका एंशियंट हो, ये सभी मैं पूरी अपलोड, डाउनलोड, अपलोड कर चुका हूं आपके लिए। मॉडर्न हिस्ट्री तो लगभग साढ़े तीन लाख से ज्यादा लोग थोड़े से कम से कम दिनों में उनको देख चुके हैं। उसके बाद तीनों का क्रैश कोर्स भी मैं अपलोड कर चुका हूं। पूरे इंडियन पॉलिटी का क्रैश कोर्स मैं आपके लिए अपलोड कर चुका हूं साढ़े पांच घंटे का। यानी तमाम वो चीजें आपको मिलेंगी जो आपके लिए जरूरी हैं। जीके के 18 टेस्ट आ चुके हैं, 18 एपिसोड मैं जीके टेस्ट के आपके लिए अपलोड कर चुका हूं। सबकी PLAYLIST बनी हुई है। PLAYLIST में अगर आप जाएंगे तो आपको तमाम वो चीजें PLAYLIST में मिल जाएंगी जो आपके लिए जरूरी हैं। और फिर अगर आप लोग घर बैठकर तैयारी करना चाहते हैं तो ये नंबर है ही, उठाइए नंबर और कॉल कीजिए या व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिए। जो भी आप लोगों को नोट्स चाहिए वो बाई कोरियर आपको पहुंचा दिए जाएंगे, जहां भी आप भारत में कहीं भी रहते हैं। अगर पीडीएफ चाहिए तो वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिलेंगी। पीडीएफ के लिए कोई कॉल और मैसेज ना ही करें, क्योंकि वो सारी हम ऑलरेडी आपकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देते हैं। तो आज के लिए इतना ही था, कल फिर मिलते हैं। धन्यवाद, शुभकामनाएं।